अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और बात हम कर रहे हैं बिजनेस ग्रोथ मॉडल्स की। बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं, बिजनेस ग्रो कर रहा है, कामयाब हो रहा है, कस्टमर बेस भी हो रही है, रेवेन्यू स्ट्रीम भी जनरेट हो रही है, लोग भी जानते हैं कि हम कारोबार जो है वो करते हैं, कंपटीशन भी अच्छा है, नेटवर्किंग भी अच्छी हो गई है। बट होल्ड ऑन, एक और मॉडल है जो हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू लेकर आया था। उस मॉडल के अंदर कुछ चैलेंजेस या क्राइसिस, हम उसको चैलेंजेस कहते हैं। वैसे तो जो लिटरेचर में मॉडल का नाम दिया गया है उसके अंदर जो वर्ड इस्तेमाल किया गया है that is crisis. Grow करते हैं तो मुश्किलात भी आती हैं, सो इन क्राइसिस को एज अ चैलेंज आपने रिसीव करना है। मॉडल का नाम है that is Greiner's growth model, और ये ऑर्गेनाइजेशन के जिस तरह हमने पहले एक मॉडल को डिस्कस किया था कि मुख्तलिफ फेज़ को डिस्कस किया है, ये भी मुख्तलिफ फेज़ को डिस्कस करता है, बट इन फेजेस के साथ साथ आने वाले क्राइसिस और चैलेंजेस से भी आपको आगाह कर देता है कि ध्यान से रहिए, इतना ओवर एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है। If you look at your screen, तो इस मॉडल के अंदर बेसिकली अगर आप देखें तो आपका जो बिजनेस का जो साइज़ है वो फ्रॉम स्मॉल टू लार्ज अगर आप वो इंक्रीज हो रहा है with the passage of time कि आप यंग एंटरप्राइज हैं, यानी अभी अभी कारोबार का आगाज़ हुआ है या अब आप मेच्योर हो रहे हैं, और आप देखेंगे कि इसमें एक्चुअली में ग्राफ ये बता रहा है आपको कि if you are young, you are small, and slowly and gradually with the passage of time जिस तरह से आप ऑर्गेनाइजेशन मेच्योर होती चली जाएगी, हम उम्मीद रखते हैं कि आपका बिज़नेस का जो साइज़ है वो लार्ज होता चला जाएगा। इसमें छः फेजेस और पांच चैलेंजेस या पांच क्राइसिस हैं, जिनमें फ़ेज़ वन है क्रिएटिविटी, फ़ेज़ टू है डायरेक्शन, फ़ेज़ थ्री है डेलीगेशन, फ़ेज़ फोर है कोऑर्डिनेशन, फ़ेज़ फाइव है कोलैबोरेशन और फ़ेज़ सिक्स है अलायंस। यानी आपका बिजनेस ग्रो करता है through creativity, direction, delegation, coordination, collaboration and alliance, but along with certain crisis and challenges. हम सबसे पहले फेज़ की बात करते हैं and that is creativity. Creativity आपका बिल्कुल पहला फेज़ है। इन अदर वर्ड्स, अगर आपको याद हो पिछली वीडियो के अंदर जो हमने मॉडल डिस्कस किया था, that is basically आप यूँ समझिए कि that is the period of your existence and your survival. आप अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाई कर रहे होते हैं, ख़ुद देख रहे होते हैं चीज़ों को, कोशिश कर रहे होते हैं कि किस तरह से कि कॉस्ट रिड्यूस कर ली जाए, कस्टमर्स बढ़ा दिए जाएं, पैसे भी ना लगें, बचत भी हो जाए, प्रोडक्ट भी अच्छी हो। So you are heavily depending on your creativity. So that's the phase number one. When you are very young, you are just in the sitting in the incubation center, incubation से अभी अभी बाहर आए हैं या अपने कारोबार का आगाज़ किया है, तो you are in the phase one, that is creativity. से जाएंगे phase two, which is again the direction. Direction से शुरू होंगे चैलेंजेस। अच्छा, फेज जो डायरेक्शन है, ग्रोथ थ्रू डायरेक्शन, उसमें क्या है? पहली बात तो ये है कि आप पहले फेज़ वन के अंदर तो आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं ना, आप लोगों से समझा रहे हैं, डांट रहे हैं, बता रहे हैं, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कर रहे हैं, इतनी चीज़ें बेच दो, फलां कस्टमर के पास चले जाओ, उससे प्रोडक्ट वापस ले आओ, फलां बंदे से पक, पैसे पकड़ के ले आओ। ये एक इनफॉर्मल कम्युनिकेशन हो रही होगी। जब आपकी इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कामयाब नहीं हो रही, और नंबर टू, अब कारोबार इतना बढ़ गया है, कस्टमर बेस इतनी बढ़ गई है कि आप खुद जाके हर एक छोटी मोटी चीज़ों को नहीं देख सकते, हर एक चीज़ के ऊपर नज़र नहीं रख सकते, हर एक क्रेडिटर के पास जाके पैसे ले या दे नहीं सकता है। तो फिर आपके पास अब now you need to grow through directions, और ये लेकर आता है क्राइसिस ऑफ लीडरशिप। सबसे पहले सबसे पहले तो आपकी लीडरशिप का इम्तिहान होगा when you are growing. Leadership का इम्तिहान का मतलब ये होगा कि अब चूँकि आपका बिजनेस ग्रो कर गया है, अब आपने लोगों को डायरेक्शंस देनी है, आपने लोगों से काम निकलवाना है, तो पता ये चलेगा कि आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ कितनी अच्छी या कितनी बुरी हैं। So it's the leadership crisis. बहुत से लोग खुद काम करते हैं तो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन जब वो किसी से करवा रहे होते हैं तो उनसे इतना अच्छा काम नहीं होता। सो, इसीलिए it's the this phase of the direction comes with the challenge of a good leadership. फिर उसके बाद आता है उससे next phase which is a delegation stage. अच्छा, डेलीगेशन स्टेज क्या है? डेलीगेशन स्टेज ये होती है कि बिजनेस काफ़ी हद तक ग्रो कर गया है। अब ये वही वाली बात आ जाती है टेक ऑफ स्टेज की। काफ़ी हद तक ग्रो कर दिया है, आपने मार्केटिंग के लड़के अलग रखे हुए हैं, आपने सेल्स के लिए कुछ टीम अपनी अलग रखी हुई है, आपने जो प्रोडक्ट को बना रहे हैं वो अलग रखे हुए हैं अगर आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के अंदर हैं, यानी आपके पास मार्केटिंग हो या आपके पास मैनेजमेंट हो या आपके फाइनेंस हो या आपके कंप्यूटर को कोई देख रहा हो, तो आपको कुछ फंक्शनल टीम नज़र आ रही होती हैं। आपने डेलीगेट करना होता है इस काम को। डेलीगेशन जो है उसमें ये है कि लीडरशिप और ज़्यादा स्ट्रगल करती है, बिकॉज आपको हर होल्ड और हर चीज़ तो अपने हाथ तक रखने की आदत होती है। सो, ये जो स्टेज है, the delegation stage, it comes up with the crisis of autonomy. आपको ऑटोनमस करना पड़ता है। मार्केटिंग वाला लड़का कहता है कि फलां बंदा कह रहा है इतने परसेंट डिस्काउंट दूंगा तो चीज़ खरीदेगा, आप मुझे इतना इख्तियार तो दें कि मैं मार्केट में जाऊं और जाके ओपनली डील करूं और मुझे पता हो कि मैं कितना परसेंट डिस्काउंट दे सकता हूं। मार्केटिंग वाले आएंगे और कहेंगे कि हमें बजट चाहिए, हमने इश्तेहार लगाना है या कोई पम्फलेट छपवाना है। फाइनेंस वाले कहेंगे कि हमें थोड़ी सी आज़ादी दें, हम बुक ऑफ अकाउंट्स को देखना चाहते हैं। हर कोई आके आपसे आज़ादी मांगेगा कि हमें थोड़ी सी ऑटोनॉमी दें ताकि हम चीज़ों को खुद अपनी नज़र से देख सकें, ताकि एक अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस करके आपको दे सकें। आपको शुरू में क्या आदत थी? हर चीज़ अपने हद तक रखने की। अकाउंट्स की बुक आपके हाथ में है, मार्केटिंग आपके हाथ में है, कस्टमर डायरेक्टली आपको डील कर रहा है। अब जब आपको डेलीगेट करनी पड़ेगी ऑटोनॉमी तो आपको इश्यूज आएंगे। स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज जो बहुत देर तक ग्रो नहीं कर पाते, उनकी वजह यही होती है। उनकी एक तो उनकी लीडरशिप क्वालिटीज़ अच्छी हैं या बुरी हैं, बेसिकली वो शेयर ही नहीं करना चाहते अपनी अथॉरिटीज़ को दूसरे लोगों के साथ, अपनी टीम के साथ। So it brings up with delegation जिसे कहते हैं अथॉरिटी और ऑटोनमस जो होना चाहेंगे ना सारे, उसकी क्राइसिस आएंगे। फिर आती है कोऑर्डिनेशन, ये भी एक ग्रोथ स्टेज है। अच्छा, कोऑर्डिनेशन क्या है? कोऑर्डिनेशन का मतलब ये होता है कि बिजनेस काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर गया है, हर डिपार्टमेंट आपका अलग अलग नज़र आता है। आप सियालकोट जाएं, आप गुजरांवाला जाएं, आप इसी तरह जितने भी हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं, फैसलाबाद जाएं, वहाँ पे जाएंगे, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज हैं अभी, लेकिन आपको नज़र आएगा। अगर आप उनकी जाके फैक्ट्री विजिट करेंगे तो बताएंगे ये हमारा मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, ये हमारा मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, ये हमारा फाइनेंस डिपार्टमेंट है, और वो डिपार्टमेंट एक दूसरे के, और ये हमारा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, और ये सारे आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे होंगे और उसकी एक हायरार्की होगी। जो कोऑर्डिनेशन है, it will come up with the crisis of control. अब आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स लाने पड़ेंगे मैनेजमेंट को, मार्केटिंग को, फाइनेंस को, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को। इनकी कोऑर्डिनेशन कहीं ऊंची नीची होगी तो आपके बिजनेस को नुकसान होगा। So when you are growing through coordination, you will come up with the crisis of control. You need to keep an eye on them. और इसके बाद आती है कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन का मतलब यह है कि बिजनेस आपका इतना ज़्यादा ग्रो कर गया है और बिजनेस के अंदर बाकायदा आपके डिपार्टमेंट हैं और डिपार्टमेंट्स में आपने एस ओ पीज़ यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनाए हैं, एस ओ पीज़ बनाए हैं, कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस, कुछ पॉलिसीज़ बनाई हैं। अब वो इतनी मेच्योर हो गई हैं कि वो जो पॉलिसीज़ हैं उन्होंने ही डिसीजन मेकिंग में जिसे कहते हैं ना वो रखना डालना शुरू कर दिया, यानी आपकी डिसीजन मेकिंग स्लो हो गई है। आप चेक लिखते हैं तो वो कहते हैं कि जी इसकी डिटेल्स हमें दें क्योंकि हमने ऑडिट करवाना है तो इसकी पर्ची हमारे पास होनी चाहिए। सो डिसीजन मेकिंग जब शेयर होना शुरू हो जाती है और डिसीजन मेकिंग के लिए आपको एक पूरा एक वो लेवल, एक हायरार्किकल लेवल फॉलो करना पड़ता है, तो रेड टेपिज्म का आप शिकार होते हैं। यानी बिजनेस इतना बड़ा है कि अगर एक को छुट्टी भी चाहिए या किसी को फायर भी करना है या हायर भी करना है तो पूरा एक एच आर पॉलिसी इन्वॉल्व हो जाएगी, या पैसे निकलवाने या जमा करवाने तो पूरी फाइनेंशियल आपकी एस ओ पीज़ जो है वो इन्वॉल्व हो जाएंगे, या फिर आपने मार्केटिंग करनी है तो पूरी बजटिंग के एस ओ पीज़ इन्वॉल्व हो जाएंगे। फैसले इतने आ, आसानी से नहीं होते। सो ये वाला जो है through collaboration it brings the issues of red tapism. Red tapism का मतलब ये होता है कि हर फाइल में किया हुआ फैसला बहुत देर से हो रहा है, ठीक है। और आखिरी जो स्टेज है दैट इज़ अलायंस. अलायंस का मतलब ये है कि अब आपका बिजनेस इतना मेच्योर हो गया है, प्रोडक्ट इतनी मेच्योर हो गई है कि आपके बिजनेस में आप आप खुद से ग्रो नहीं कर पा रहे, तो आपके पास एक ऑप्शन ये भी होती है कि आप दूसरे बिजनेसेस के साथ अलायंस करते हैं। ये लेकर आता है क्राइसिस ऑफ ग्रोथ। यानी इन अदर वर्ड्स अगर आपने ग्रो करना है, कौन अच्छा है कौन बुरा है, पता चले आप बराबर की कोलैबोरेशन के लिए जाना चाह रहे थे और थोड़ी देर के बाद आपके पूरे बिजनेस को ही टेक ओवर कर लिया गया है। इस पूरे मॉडल को अगर आप देखें, और अगेन पहली वाली बात, किसी से किसी के पास जाएं, उनसे उसकी कहानी पूछें तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि ग्रो करना बिल्कुल आसान नहीं है। कोई किसी क्राइसिस का शिकार हुआ, कोई लीडरशिप क्राइसिस का शिकार हुआ, कोई कंट्रोल का क्राइसिस का शिकार हुआ, कोई जिसे कहते हैं वो कोलैबोरेशन के दौरान ऑटोनॉमी का जो है वो क्राइसिस का शिकार हुआ। किसी ने ये शिकायत की कि मेरी टीम मेरे पैसे लेकर भाग गई, किसी ने शिकायत की कि मेरी टीम मेरी बात नहीं मानती थी, किसी ने शिकायत की कि हमने तो पार्टनरशिप करनी थी, वो मेरा पूरा का पूरा बिजनेस उड़ा के ले गया। Conclusion is number one, growth is very difficult, it's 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 not very easy, it's hard. Number two, जब भी आप बिजनेस ग्रो करेंगे आपको मैनेजमेंट, मार्केटिंग, फाइनेंस और लीडरशिप की क्राइसिस का सामना करना पड़ेगा। तीसरा, अगर आप ग्रो करना चाहते हैं बिजनेस का बाकायदा आपको स्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा, इवॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि एट द एंड बिजनेस जब ग्रो करते हैं तो वही बिजनेसेस जो अपना स्ट्रक्चर मेंटेन करते हैं विद थ्रू their experiences वही सर्वाइव करते हैं, अदरवाइज वो सर्वाइव नहीं कर पाते। Conclusion, if you look at the conclusion on your screen, तो आप ये देखेंगे कि जो आपकी एग्जिस्टेंस स्टेज है बेसिकली वो आपकी क्रिएटिविटी स्टेज है, आपकी जो सर्वाइवल स्टेज है, ये दो मॉडल्स को हम इकट्ठे बता रहे हैं, ठीक है। उसमें आपके पास आप डायरेक्शन और क्राइसिस ऑफ ऑटोनॉमी आती है। जो आपकी सक्सेस स्टेज है उसमें वो डेलीगेशन और कंट्रोल की क्राइसिस आएंगे। जो आपकी टेक ऑफ स्टेज है उसके अंदर कोऑर्डिनेशन के जो है वो क्राइसिस आएंगे, और जो आपकी रिसोर्स मेचोरिटी स्टेज है उसके अंदर आपको अलायंसेस, आपको ओपननेस के, आपकी टीम ही तैयार नहीं होगी कि आप किसी के साथ जाके अलायंस करें, आपकी पूरी टीम आपको रोक रही होगी कि अलायंस नहीं करना। Whatever the case is, you need to grow. Growth has its own issues, और हम इम्तियाज़ खालिद साहब से ज़रूर पूछेंगे, उनके तजर्बे से ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे कि ग्रोइंग फर्म्स के क्या इश्यूज होते हैं। See you in the next video.